नमस्कार दोस्तों, omkar chaudhary show में आपका स्वागत है। एक वर्ग है जो Brahamastra को हिट, सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर होने के दावे कर रहा है। मैं कुछ आंकड़े पेश करता हूं और ये आंकड़े मेरे नहीं हैं, ये इन्हीं के द्वारा जारी किए गए आंकड़े हैं। और इन आंकड़ों के बाद मैं कुछ सवाल भी ऐसे अति उत्साही लोगों से करना चाहूंगा जो इस फिल्म को सुपर हिट बता रहे हैं या ब्लॉकबस्टर बता रहे हैं। आंकड़े ये हैं, पहले दिन भारत में 36 करोड़ की कमाई, दूसरे दिन 42 करोड़ की, तीसरे दिन 45 करोड़ की। ये वीकेंड कहलाता है, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। और सोमवार को कितनी कमाई? 15.45, यानी 15 करोड़ 45 लाख की। ये 4 दिन की कमाई मिलाकर के भारत की बात कर रहा हूं, विदेश की बात नहीं कर रहा। भारत में 36 करोड़, 42 करोड़, 45 करोड़ और 15 करोड़ 45 लाख, ये मिलकर के होती है 138 करोड़ 45 लाख 4 दिन की, जो पीक माने जाते हैं किसी भी फिल्म के लिए। यानी ये 3 दिन जो शुरू के हैं ये पीक माने जाते हैं। और चलिए सोमवार को भी उसने 15 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली तो उसको भी हम जोड़ लेते हैं। तो 4 दिन में Brahamastra की भारत की कमाई है सारी भाषाओं की, हिंदी की भी, तमिल की भी, तेलुगु की भी, मलयाली की भी, सबकी मिला करके 138 करोड़ 45 लाख रुपए। मंगलवार की जो एडवांस बुकिंग हुई है उसके भी आंकड़े आ गए थे देर रात, वो थी सारी भाषाओं की मिलाकर के 3 करोड़ 20 लाख रुपए, यानी 138 करोड़ और 3 करोड़ 20 लाख रुपए, कुल मिलाकर के 141 करोड़ 65 लाख। चलिए वो तो एडवांस बुकिंग है, टिकट खिड़की पर जो बुकिंग होगी उसके आंकड़े मंगलवार की शाम तक या देर रात तक आ जाएंगे। वो अगर हम ये मान करके भी चलें कि सोमवार को 15 करोड़ की कमाई की है, मंगलवार को और मजबूत दिल करके 10 करोड़ की कमाई मान लेते हैं, तो ये कितनी बैठेगी साहब? 150 करोड़, 151 करोड़।
भारत के भीतर। और इन दिनों में, यानी तीन दिनों में, शुरू के तीन दिनों में एब्रोड में कितनी कमाई की है फिल्म ने? ये की है बयासी करोड़। कुल मिलाकर के यही लोग, यानी Brahamastra के प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, एक्टर, एक्ट्रेस, यही दावे कर रहे हैं, जो ट्रेड के जानकार हैं, जो इनके समर्थक हैं, वही दावा कर रहे हैं कि सोमवार तक फिल्म ने सवा दो सौ करोड़ का बिजनेस किया है। अब जरा मूल बात पर आ जाइए। इस फिल्म का पीक निकल चुका है। शुरू के तीन दिन पीक माने जाते हैं, जिसमें तमाम तरह के प्रयास करने के बावजूद इस फिल्म ने 138 करोड़ तो भारत में कमाया है और एब्रोड की भी बात कर लें तो वो सब मिला मुलू करके सवा दो सौ करोड़ रुपया कमाया है। अब जो ये सप्ताह शुरू हुआ है सोमवार से, इस सप्ताह ये कितना कमा पाएगी उसका जरा अंदाजा लगाइए। और फिल्म पर लागत कितनी आई थी? चार करोड़ चार सौ पंद्रह करोड़। तो 415 में से अगर अभी हम निकालें ये जो सवा दो सौ करोड़ हैं, तो अभी बैलेंस कितना बैठता है? अभी घाटे में कितने के है? 190 करोड़ के घाटे में अभी भी ये फिल्म है, जिसको सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर बताया जा रहा है। और याद रखिए, इसका पीक निकल चुका है। अब ये 36 करोड़, 45 करोड़ और 42 करोड़ और 15 करोड़ कमाएगी नहीं, तो अब ये कमाएगी कितना? किसी दिन बहुत उछाल मारा, 5 करोड़ कमा लिए। जैसे मंगलवार की जो देर रात तक बुकिंग आई थी, एडवांस बुकिंग, वो कुल मिलाकर के सारी भाषाओं की ही 3 करोड़ कुछ थी, 3 करोड़ 20 लाख थी। तो कितना कमाएगी? मूल सवाल ये है कि क्या फिल्म अपनी लागत भी निकाल रही है? हालांकि इनके पास बहुत सारे रास्ते होते हैं, बहुत सारे राइट्स बेचते हैं ये लोग, म्यूजिक के, इसके, उसके, फिर ओटीटी का भी विकल्प खुला हुआ है अभी। अब ये 4 महीने बाद, 6 महीने बाद ओटीटी पर रिलीज करें, उसके राइट्स किसी को दे दें। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि बहुत बड़ी स्टार कास्ट के साथ और बहुत मीडिया को ऑबलाइज करने के बाद, इस फिल्म के पक्ष में पूरी हवा बनाने के बाद भी इस फिल्म का ये प्रदर्शन है और इसको सुपरहिट करार दिया जा रहा है।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।